स्वागत है दोस्तों हमारे इस YouTube channel Satish Chauhan study point में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग वर्षा सुंदरी के पार्ट दो के बारे में पढ़ेंगे। पिछले वीडियो में हमने वर्षा सुंदरी पार्ट वन के बारे में बताया था, तो जिन लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो हमारे channel Satish Chauhan study point पे जाकर प्लेलिस्ट में उस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आज हमें पार्ट दो पढ़ना है। उच्छ वसित वच पर चंचल हे बकपातों का अरविंद हार, तेरी निश्वासें छू भू को बन बन जाती मलयज बयार। के की रोकी नुपुर ध्वनि सुन जगती जगती की मूक प्यास रूपसी तेरा घन केस पास। तो सबसे पहले इस पद्यांश के लिए प्रसंग देख लेते हैं। संदर्भ पिछले वीडियो में हमने बताया था, तो एक बार फिर से देख लीजिए। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के वर्षा सुंदरी नामक पाठ से लिया गया है, जिसके रचयिता महादेवी वर्मा जी हैं। तो ये हो गया संदर्भ, प्रसंग देख लिए। इस पद्यांश में महादेवी वर्मा जी ने वर्षा रूपी सुंदर के रमणी सौंदर्य का आलंकारिक वर्णन किया है। तो ये हो गया आपका प्रसंग। व्याख्या देखते हैं। करा उच्छ्वसित वच पर चंचल है बकपातों का अरविंद हार। उच्छ्वसित माने होता है सांस लेना, वच पर यानी छाती पर, चंचल माने हिलना, बकपातों यानी बकुले के पत्तियों का समूह, अरविंद हार यानी कमल के फूलों का हार। कवित्री वर्षा रूपी नायिका को संबोधित करते हुए कह रहे हैं कि हे वर्षा सुंदरी, हे वर्षा सुंदरी उच्छ्वसित वच पर हे चंचल है, कि हे वर्षा सुंदरी जब तुम सांस लेती हो तो सांस लेने के कारण वच पर चंचल है, कि सांस लेने के कारण तुम्हारे कंपित वच ऊपर उठ जाते हैं। हे वर्षा सुंदरी जब तुम सांस लेती हो तो तुम्हारे कंपित वच यानी छाती ऊपर उठ जाते हैं, बकपातों का अरविंद हार, और वे ऐसा प्रतीत होता है कि मानो बकपातों यानी बकुलों के पक्ति रूपी का अरविंद हार, अरविंद माने कमल के फूलों का हार, यानी वे ऐसे प्रतीत होते हैं कि मानो बकुलों के पक्ति रूपी श्वेत कमलों का हार हिलता हुआ प्रतीत होता है। हे वर्षा रूपी सुंदरी, सांस लेने के कारण तेरे कंपित तन, तेरे कंपित वक्ष स्थल ऐसे ऊपर उठ जाते हैं जैसे प्रतीत होता है कि मानो बकपातों का अरविंद हार यानी बकुलों के पक्ति रूपी श्वेत कमलों का हार एक साथ हिलता हुआ नजर आता है।
बकपातों ने आकाश में उड़ते हुए बकुले के पक्षी, बकुले पक्षी के पंक्तियों का समूह। तेरी निश्वासे छू भू को बन बन जाती मलयज बयार। आगे कवित्री करें कि तेरी निश्वासें छू भू को, यानी तेरे मुख से निकलने वाली, तेरे मुख से निकलने वाली सुंदर वायु, सुंदर वायु अर्थात हँसी, तेरे निश्वासे अर्थात तुम्हारे मुँह से निकलने वाली सुंदर वायु या बातें, छू भू को, भूमि इस पृथ्वी को, तेरे मुँह से निकलने वाली सुंदर वायु सांस जब भू को छूती है, पृथ्वी को छूती है, तो पृथ्वी पर एक विशेष महक बन बन जाती मलयज बयार। मलयज माने होता है मलयगिरी की सुगंधित हवा, बयार माने हवा, यानी तेरे मुँह से जो सांस निकलती है, वायु निकलती है और जो पृथ्वी पर पड़ती है, भूमि पर पड़ती है, तो पृथ्वी पर एक विशेष प्रकार की महक आती है जो मलयज की सुगंधित वायु के समान प्रतीत होती है। केकी रव की नुपुर ध्वनि सुन जगती जगती की मूक प्यास रूपसी तेरा घन केस पास। कहना केकी रव की नुपुर ध्वनि सुन, केकी रव माने मयूर की ध्वनि, नूपुर ध्वनि यानी पैरों में बंधे पायल की ध्वनि सुन में सुनाई देती है। कवित्री कह रही हैं कि ये वर्षा रूपी सुंदरी, हे वर्षा रूपी सुंदरी, केकी रव यानी तुम्हारे आगमन से चारों ओर नृत्य करते हुए मोरों की मधुर ध्वनि सुनाई देती है। नुपुर ध्वनि सुन जो तुम्हारे पैरों में बंधे हुए पायल की ध्वनि के समान प्रतीत होती है। जगति जगति की मूक प्यास, जगति माने संसार और दूसरे जगति माने होता है जागृत की इच्छा, पाने की इच्छा, जागृत होने की इच्छा। मूक माने मधुर, प्यास में प्यास, कि इस मनोहर इस मनोहर धुन को सुनकर लोगों में मधुर प्रेम की प्यास जागृत हो जाती है। रूपसी तेरा घन केस पास, हे वर्षा रूपी सुंदरी, तेरे बालों का समूह बहुत ही सुंदर प्रतीत होता है। तो इसके लिए काव्यगत सौंदर्य देख लेते हैं। इसमें भाषा खड़ी बोली है, शैली चित्रात्मक एवं भावात्मक है, रस श्रृंगार रस है, अलंकार अनुप्रास है तथा रूपक है, छंद मुक्तक छंद है, गुण माधुर्य है। तो आगे देखते हैं अब पद्यांश नंबर दो।
इन स्निग्ध लटों से छा दे तन, पुलकित अंकों में भर विशाल, झुक सस्मित शीतल चुंबन से अंकित कर इसका मृदुल बार, दुलरा देना बहला देना यह तेरा शिशु जग है उदास, रूपसी तेरा घन केश पास। तो सबसे पहले इस पद्यांश के लिए प्रसंग देख लेते हैं। इस पद्यांश में वर्षा रूपी सुंदरी को एक माता के रूप में वर्णन किया गया है। अब कवित्री महादेवी वर्मा जी वर्षा रूपी सुंदरी को माता के रूप में संबोधित करते हुए कह रही हैं कि इन स्निग्ध लटों से छा दे तन, पुलकित अंकों में भर विशाल। कि स्निग्ध माने चिकने, लटों माने बालों से छा दे में से ढक ले तन माने शरीर को। कि हे वर्षा रूपी सुंदरी, जिस प्रकार माता अपने पुत्र को बालों से ढककर, बालों की लटों से ढककर दूध पिलाती है, ठीक उसी प्रकार तुम, ठीक उसी प्रकार तुम इस शिशु रूपी संपूर्ण संसार को अपने इस बादल रूपी बालों से ढक लो। पुलकित अंकों में भर विशाल, पुलकित माने रोमांचित, अंकों माने गोद में, भर माने लो, विशाल मिस विशाल, कि अपने रोमांचित और विशाल बाहों में, रोमांचित और विशाल गोद में इस शिशु रूपी संपूर्ण संसार को रख लो। झुक सस्मित शीतल चुंबन से अंकित कर इसका मृदुल भाल। झुक में से झुक कर, सस्मित माने मुस्कुराते हुए, शीतल में शीतल, चुंबन से यानी होठों से अंकित कर मिस दे दे इसका मृदुल भाल। मृदुल माने सुंदर, भाल माने मस्तक। कवित्री कह रही हैं कि हे वर्षा रूपी सुंदरी, तुम मुस्कुराते हुए झुककर शीतल रूपी अपने होठों से इस शिशु रूपी संपूर्ण संसार को, शिशु रूपी संपूर्ण संसार को अंकित कर इसका मृदुल बाल, इसके सुंदर कोमल मस्तक को चूम लो। जिस प्रकार एक माँ अपने बच्चों को चूमती है, ठीक उसी प्रकार इस अपने शीतल होठों से इस कोमल मस्तक को बच्चे के समान चूम लो। दुलरा देना बहला देना यह तेरा शिशु जग है उदास, और रूपसी तेरा घन केश पास। आगे कवित्री करें कि दुलरा देना बहला देना, कि हे वर्षा रूपी सुंदरी, तेरे इस रोमांचित और विशाल भरे हृदय में इसे चूम लेने से और इसे दुलार कर देने से बहला देना, इसका मन बहल जाएगा। यह तेरा शिशु जग है उदास, कि यह शिशु रूपी संपूर्ण संसार की जो उदासी है वो शांत हो जाएगा, अर्थात इसकी उदासी दूर हो जाएगी। हे वर्षा रूपी सुंदरी, तुम्हारे इसके चूम देने से, दुलरा देने से इसका मन बहल जाएगा और इसकी उदासी दूर हो जाएगी। रूपसी तेरा घन केश पास, हे वर्षा रूपी सुंदरी, तुम्हारे बालों का समूह बहुत ही सुंदर प्रतीत हो रहा है। तो दोस्तों ये रहा वर्षा सुंदरी का पार्ट टू। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर और कमेंट करिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।